हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए हम लोग जो है ESIC का 2019 वाला पेपर सोल्व कर रहे थे। ओके, तो 50 तक एमसीक्यूज हमने सोल्व कर लिए इसके। इसमें टोटल फार्मेसी के हमारे 100 क्वेश्चंस आए थे ना, तो 50 क्वेश्चंस देख लिए। अभी जो है इसमें आगे क्वेश्चंस देख लेते हैं कैसे क्या क्वेश्चंस में पूछे गए हैं। ओके, तो देखिए क्वेश्चन हमारे quaternary ammonium compound that is used as detergent. Okay, तो इनमें से कौन सा क्वाटनरी अमोनियम कंपाउंड है जो एज अ डिटर्जेंट यूज होता है। देखिए आपका देखिए ऑप्शन में सेट्रीमाइड, सैवलोन, क्लोरहेक्सिडिन या क्लोरजाइलिनोल। तो देखिए ये जो होता है सेट्रीमाइड जो होता है ना, सेट्रीमाइड ये क्या है, क्वाटनरी अमोनियम कंपाउंड होता है और क्वाटनरी अमोनियम कटायनिक कंपाउंड होता है ये। ओके, तो as a detergent, as antiseptic भी इसको यूज करते हैं। तो आपका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है channel involving retailer and wholesaler. Okay, ऐसे कौन से चैनल्स हैं जिनमें क्या इन्वॉल्व है, रिटेलर एंड होलसेलर। तो क्या है वो, प्राइमरी चैनल है, सेकेंडरी चैनल, टिपिकल चैनल है, मार्केटिंग चैनल। तो ये है आपके टिपिकल चैनल्स होते हैं, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है ओबेसिटी के ऊपर क्वेश्चन है, clinical obesity is a condition in which BMI range is. Okay, तो ये ऑप्शन दिया आपको, तो इसमें बताना है कि क्लिनिकल ओबेसिटी के लिए कौन सा कंडीशन होगा। तो आपका देखिए इसका ऑप्शन जो ऑप्शन सी हो जाएगा, 30 टू 40 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर। ओके, देखिए बीएमआई जो है ये क्या है, बॉडी मास इंडेक्स होता है। क्या है ये बीएमआई मतलब बॉडी मास इंडेक्स। देखिए इसमें करते हैं person weight divided by square of the person height. Okay, तो इसलिए इसकी यूनिट किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर है। ओके, वेट उसको डिवाइड किससे करना है, square of the person height. Okay, तो कह रहे हैं रेंज जो 25 टू 30 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर होती है उसे क्या कहेंगे, ओवरवेट। ओके, कह रहे फॉर अडल्ट्स WHO जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या डिफाइन किया, overweight as a BMI body mass index 25 और हायर, 25 या उससे ज़्यादा होगा तो उसे ओवरवेट कहेंगे। ओके, और जो कह रहे हैं कि ओबीज किसे कहेंगे, 30 या उससे ज़्यादा वाले को क्या कहेंगे, बॉडी मास इंडेक्स 30 या उससे ज़्यादा उसे ओबीज कहेंगे। ओके, नेक्स्ट है etoposide is semi synthetic derivative of. देखिए आप जब ये जो इटोपोसाइड वाला क्वेश्चन कहाँ से, जब आप एंटी कैंसर ड्रग पढ़ते हैं ना, एंटी कैंसर ड्रग में हमारा आता है एपिपोडोफाइलोटॉक्सिन्स में इटोपोसाइड आता है। एंटी कैंसर ड्रग का क्लासिफिकेशन जब हम लोग देखते हैं तो उसमें हमारी कैटेगरी आती है एपिपोडोफाइलोटॉक्सिन, एपिपोडोफाइलोटॉक्सिन। ओके, तो उसमें हमारा आता है इटोपोसाइड आता है। तो इटोपोसाइड क्या है, etoposide is semi synthetic derivative of पोडोफाइलोटॉक्सिन, पोडोफाइलोटॉक्सिन का सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव होता है। तो पोडोफाइलोटॉक्सिन क्या है? देखिए प्लांट टर्पीन है, प्लांट टैनिन है, प्लांट एल्कलॉइड है, प्लांट ग्लाइकोसाइड। तो ये प्लांट ग्लाइकोसाइड हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। ओके, देखिए इटोपोसाइड क्या है? सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव होता है पोडोफाइलोटॉक्सिन का, क्या है? प्लांट ग्लाइकोसाइड हो जाएगा ये। ओके, जैसे फार्मेसी प्रोफेशनल शुड बी, तो फार्मेसी प्रोफेशनल को क्या होना चाहिए? देखिए incapable of lateral thinking, not approachable, unavailable या ऑब्जर्वेंट। तो कौन सा बताइए क्या हो सकता है इसमें ऑप्शन? हाँ बिल्कुल सही सोचा, ऑब्जर्वेंट होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है classification of bacteria as heterotroph is based on. ठीक है, बैक्टीरिया का जो क्लासिफिकेशन है जिसमें बैक्टीरिया को क्लासीफाई किया गया है, ऑटोट्रोफ होते हैं ना, ऑटोट्रोफ होते हैं और हिटरोट्रोफ होते हैं। तो ये जो, ये जो क्लासिफिकेशन है किसके ऊपर बेस्ड है ये? देखिए oxygen requisite, growth temperature, energy source and nutritional requisite. तो ये किसके ऊपर बेस्ड है ये क्लासिफिकेशन? एनर्जी सोर्स के ऊपर बेस्ड है। Okay, option C energy source हो जाएगा। देखिए main classification of bacteria based on the energy and carbon source. तो इसमें बैक्टीरिया को क्लासीफाई किया गया है, ऑटोट्रोफ होते हैं और हिटेरोट्रोफ होते हैं। ऑटो मतलब कि खुद है ना, स्वयं। देखिए ऑटोट्रोफ ऑर्गेनिज्म होते हैं that can produce their own food using light, water, carbon dioxide other chemicals. ठीक है, ये अपना जो भोजन होता है, अपना फूड होता है, ये खुद ही बनाते हैं। ओके, और जो हेटेरोट्रोफ जो होते हैं वो ऑर्गेनिज्म होते हैं that can not produce its own, ये अपना जो खाना होता है खुद नहीं बनाते, instead taking nutrition from other source of organic carbon, mainly plant और एनिमल मैटर्स। ओके, तो ये अपना जो होता है खुद से प्रिपेयर नहीं करते, तो ये डिपेंड होते हैं, न्यूट्रिशन लेते हैं अदर सोर्स से, जैसे जो ये आपका दिया है एनिमल प्लांट से। ओके, नेक्स्ट है structure evaluation of patients medications for improving health outcome is termed as. Okay, देखिए medication error, medication review, hospital formulary, pharmacovigilance. देखिए अभी क्वेश्चन नहीं भी आए तो एलिमिनेशन वाला मेथड लगाइए। देखिए फार्माकोविजिलेंस में तो आप क्या पढ़ते हैं, एडवर्स ड्रग रिएक्शंस वगैरह के बारे में पढ़ते हैं, तो देखिए इसमें कुछ दिख रहा है ऐसा, तो ये नहीं होगा। हॉस्पिटल फॉर्मुलरी आपको लग रहा है, हॉस्पिटल फॉर्मुलरी भी नहीं होगा, तो मेडिकेशन रिव्यू होगा। ये क्या होगा? Option B medication review. Structure evaluation of a patient's medication for improving health outcome is termed as medication review होता है। ओके, मेडिकेशन रिव्यू में क्या होता है, ये सिस्टमिक असेसमेंट होता है पेशेंट्स की मेडिकेशन के मैनेजमेंट का, with the aim of optimising the quality use of medicine and minimising medication relating problem. ये आपका मेडिकेशन रिव्यू में आता है। नेक्स्ट है M R N A synthesized in the nucleus है। देखिए।
जो एमआरएनए होता है ये न्यूक्लियस में सिंथेसिस जब होती है इस न्यूक्लियस में, तो ये देखिए क्या बनता है, पहले टी एमआरएनए, अ, जो है S N R N A, S C, देखिए ये क्या होता है, एच एन आर एन ए होता है। ओके, देखिए ऑप्शन जो है डी हो जाएगा। देखिए एच एन आर एन ए मतलब क्या है, हिटीरोजीनियस न्यूक्लियर आर एन ए होता है। ये एच एन आर एन ए क्या है, ये M R N A that is formed immediately after transcription के बाद जब ट्रांसक्रिप्शन होता है तो इमीडिएटली जो एम आर एन ए की फॉर्म बनती है वो किस फॉर्म में बनता है, M R N A H N R N A की फॉर्म में बनता है। ओके, अब ये जो एच एन आर एन ए होता है इसमें क्या है, एक्सोन्स इंट्रोन्स दोनों होते हैं। It has both coding sequence that is exon and non coding sequence that is intron. फिर एक प्रोसेस होती है स्प्लाइसिंग, है ना, जिससे जो नॉन कोडिंग सीक्वेंस को हटाते हैं। Eukaryotic H N R N A undergoes different process to become functional M R N A बनने के लिए डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस होती है, ठीक है। तो ये जो सिंथेसाइज्ड होता है जो एमआरएनए, ये किस फॉर्म में होता है, न्यूक्लियस में एच एन आर एन ए की फॉर्म में होता है। फिर इसकी डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस होती है, स्प्लाइसिंग होती है, फिर ये बाद में कन्वर्ट होता है एमआरएनए में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है percentage change in quantity caused by 1% change in price. देखिए प्राइस को अगर चेंज करा, 1% चेंज इन प्राइस, प्राइस को चेंज करा तो परसेंट चेंज इन क्वांटिटी में क्या चेंज आया। प्राइस को, जैसे कोई भी प्रोडक्ट है उसका प्राइस हमने ज़्यादा किया कम किया तो उसकी क्वांटिटी पे क्या फ़र्क पड़ा, उसे क्या कहेंगे। Inelasticity of demand, cross price elasticity, income elasticity of demand, price elasticity. देखिए ये, ये क्या है, हम क्या कर रहे हैं, प्राइस में चेंज कर रहे हैं ना, तो उससे देख रहे हैं क्या फर्क पड़ रहा है क्वांटिटी पे, तो ये प्राइस को ही इलास्टिक कर रहे हैं ना, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है intake of minimum of 4 to 10 drug at the same time. देखिए एक ही टाइम पे 4 से 10 ड्रग, 4 से 10 दवाई आप एक साथ ले रहे हो रेगुलर थेरेप्यूटिक बेसिस पे, तो इसे क्या कहेंगे, drug overdose, drug abuse, polypharmacy या ड्रग ओवर यूज। देखिए ये आ जाएगा आपका पॉलीफार्मेसी में आ जाएगा। ओके, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is not a cell derived mediator for inflammation. तो सेल डिराइव्ड मीडिएटर में कौन सा नहीं आता, वैसो एक्टिव अमीन्स है, एसिडिक लिपिड्स है, लिम्फोकाइंस है, काइनिन्स है। तो not a cell derived mediator में हमारा कौन सा है, ये काइनिन्स नहीं आएगा। ओके, नेक्स्ट है Treponema pallidum is the causative organism of. तो ट्रिपोनिमा पैलिडियम किसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है? देखिए जो सिफिलिस होती है एसटीडीज में आती है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज में आती है। तो मैं आपको बताती हूँ इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म, आप एस टी पी से याद कर लीजिए। सिफिलिस का ट्रिपोनिमा पैलिडियम होता है, ये एक स्पायरोचीट होता है, स्पायरल होता है, स्पायरोचीट होता है। ओके, तो देखिए, तो सिफिलिस का है ये, आ, मतलब आंसर हमारा हो गया सिफिलिस, ऑप्शन जो है ए हो जाएगा। देखिए डिजीज और उनके पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म का वीडियो बना के डाला हुआ है, चैनल पे अपलोड है, रैपिड रिवीजन नोट्स वाली प्लेलिस्ट आप लोग देखिए, उसमें आई थिंक फर्स्ट या सेकंड वीडियो यही मिलेगा आपको। ओके, तो उसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट डिजीज के पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो है वो वहाँ पर दिए हुए हैं। देखिए सिफिलिस का है ट्रिपोनेमा पैलिडियम, क्लेमाइडिया का है क्लेमाइडिया, ये जो है क्लेमाइडिया कोज कराते हैं ना, ट्रैकोमैटिस का क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस होता है, एड्स का आपका एचआईवी वायरस जो होता है, और गोनोरिया निजेरिया गोनोरिया हो जाएगा। नहीं तो price that equate market supply and market demand is called. Price that equates जो इक्वल कर रहा है किसको, मार्केट सप्लाई को और मार्केट डिमांड को, है ना, डिमांड और सप्लाई को इक्वेट करो उसे क्या कहेंगे, market restoring price, market depreciating price, market clearing, market elastic. तो ये मार्केट क्लियरिंग प्राइस होते हैं। ओके, मार्केट क्लियरिंग प्राइस होते हैं, ये वो प्राइस होते हैं जिस पर डिमांड फॉर अ गुड, कोई भी गुड की डिमांड जो होती है by consumer is equal to the number of goods that can be produced at that price. Okay, demand for a good, किसी भी चीज की जो डिमांड है, कोई भी गुड्स है, उसकी डिमांड किसके इक्वल होती है, number of goods that can be produced at that price. Okay, तो ये होता है market clearing price. At this price supply and demand are exactly equal होते हैं। सप्लाई और डिमांड इस प्राइस पे क्या होते हैं, सप्लाई और डिमांड दोनों इक्वल होते हैं। There are no use unused goods, कोई भी अनयूज्ड गुड्स नहीं होता, waited waiting to be sold and no buyers who are unable to buy. तो ये होता है आपका मार्केट क्लियरिंग प्राइस के बारे में। ओके, next conference board is an organisation for compiling the index of leading indicators. तो ये देखिए आपका ऑप्शन जो है वन ही ए ही राइट, जो है लीडिंग इंडिकेटर्स हो जाए। Conference board is an organisation for compiling the index of leading indicator. Okay, देखिए ये लिखा हुआ है इसमें conference board leading economic index is an American economic leading indicator होते हैं, intended to forecast future economic activity. Next, both snail and crabs are vector of which of the following disease. तो इनमें से कौन सी डिजीज के वेक्टर होते हैं? बोथ स्नेल्स एंड क्रैब्स दोनों हैं। देखिए पैरागोनिमियासिस है, सिस्टोसोमियासिस, एंसेफेलाइटिस, साइमेंसिस। तो ये आपका होगा ऑप्शन ए, पैरागोनिमियासिस जो होता है डिजीज, इसके वेक्टर स्नेल और क्रैब दोनों होते हैं। ओके, जैसे निकोटिनिक रिसेप्टर इज है, तो रिसेप्टर पे क्वेश्चन आया, रिसेप्टर का ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है। तो देखिए रिसेप्टर, निकोटिनिक रिसेप्टर कौन से हैं, मतलब कि जो आपके मस्करेनिक और निकोटिनिक रिसेप्टर्स होते हैं ना, तो उसमें निकोटिनिक रिसेप्टर किस टाइप के, देखिए मस्करेनिक जो होते हैं वो तो जीपीसीआर में आते हैं, जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर्स में आते हैं मस्करेनिक रिसेप्टर्स, और निकोटिनिक रिसेप्टर्स हमारे लिगेंड गेटेड आयन चैनल्स में आते हैं, ध्यान रखना है। तो निकोटिनिक रिसेप्टर्स हमारे आगे ली जो लिगेंड गेटेड जो कटायन चैनल्स में, आंसर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनल is a. तो एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनल जो आप लोग हुकवोम में पढ़ते हैं ना, हुकवोम में आप पढ़ते हैं, एक तो, अ, निकेटर, निकेटर अमेरिकेनस होते हैं और एक एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनल होता है। ये हमारे हुकवोम्स होते हैं, दो, दो मोस्ट कॉमन हुकवोम जो पढ़ते हैं, है ना। तो एंथेलमेंटिक वाला जो, अ, जो हमारी कोलॉजी में एंथेलमेंटिक वाला जो है ना, उसमें आपका आप पढ़ेंगे ये हुकवोम राउंडवोम सारे। तो हुकवोम में आपके दो दिए हुए हैं, निकेट जो आपका एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनल, निकेटर अमेरिकेनस। तो एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनल क्या है, देखिए, देखिए निमेटोड है, देखिए अमीबा, अमीबा है क्या, देखिए नहीं है, प्रोटोजोआ नहीं है, फंगस नहीं है, क्या बचा, निमेटोड बचा, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा आपका। ओके, देखिए Ancylostoma duodenale species of the, तो ये क्या है, राउंड वोम की जो है स्पीसीज होती है। Okay, genus Ancylostoma it is a parasitic nematode होता है। Worm and commonly known as old world hookworm. Okay, it lives in small intestine of host, जैसे जो होस्ट होते हैं ना, ह्यूमंस है, कैट्स है, डॉग्स, इनकी स्मॉल इंटेस्टाइन में रहते हैं ये, where it is able to mate and mature. Ancylostoma duodenale and Necator americanus are two human hookworm species that are normally discuss together as the cause of hookworm infection. जब पढ़ते हैं तो उसमें ये जो हम मेन ये पढ़ते हैं एनसाइक्लोस्टोमा डिओडिनल, निकेटर अमेरिकेनस, तो ये क्या है, ये पैरासिटिक निमेटोड होते हैं। ओके, नेक्स्ट है which of the following is also called milk of magnesia. Milk of magnesia बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मैग्नीशियम जो हाइड्रोक्साइड होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का 7.5 या 8% सॉल्यूशन को क्या कहेंगे, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं। आंसर आप ऑप्शन देख लीजिए। अब मैग्नीशियम क्लोराइड दिया है और सेकंड ऑप्शन में ही आपको मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड दिया है, और मैग्नीशियम सल्फेट जो है ये भी बहुत बार आया क्वेश्चन, सलाइन कैथार्टिक होता है। तो इस कैसे ऐसे पूछ लेते हैं कई बार, which, which of the following saline cathartic, तो मैग्नीशियम सल्फेट जो है सलाइन कैथार्टिक होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरास्मस एसोसिएटेड विद। देखिए मेरास्मस जो है ये किसकी डेफिशिएंसी से होगी, fat and protein deficiency, fat and carbohydrate deficiency, protein and carbohydrate deficiency, only protein deficiency. तो देखिए प्रोटीन हम सिंपल पढ़ते हैं, प्रोटीन की डेफिशिएंसी से मरास्मस क्वाशियोरकार होता है ना। तो देखिए ओनली प्रोटीन की डेफिशिएंसी से आपका क्वाशियोरकार होता है। क्वाशियोरकार में क्या है, ओनली प्रोटीन की डेफिशिएंसी होती है। लेकिन मेरास्मस में क्या होता है, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट दोनों की डेफिशिएंसी होती है। ध्यान रखना, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
मरासमस में क्या प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की डेफिशिएंसी होगी और क्वाशियोरकार जो होता है उसमें ओनली प्रोटीन डेफिशिएंसी होती है। ओके, हमारा आंसर ऑप्शन सी हो गया। जैसे orthotolidine test is performed for assessing the effectiveness of, तो इनमें से किसकी इफेक्टिवनेस को असेस करने के लिए करते हैं टेस्ट, कौन सा? Orthotolidine test. Chlorination, organic purification, sewage treatment, water purification, तो करते हैं क्लोरिनेशन के लिए। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए ऑर्थोटोलुडिन टेस्ट जो होता है इसमें क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं और इसमें क्या लिक्विड केमिकल जो ऑर्थोटोलुडिन जो होता है ना वो यूज़ करते हैं। तो ये क्या करेगा, कलर चेंज करा देता है, colour change to yellow in the presence of chlorine, total chlorine की प्रेजेंस में जो है येलो कलर आ जाएगा। ओके, तो इसमें सिंपली क्या करते हैं, वाटर में fill a tube with water, इसमें एक से पाँच ड्रॉप किसकी डालेंगे सोल्यूशंस की और कलर चेंज देखेंगे उसमें। Okay, next adverse drug reaction does not occur due to, तो कह रहे हैं जो एडवर्स ड्रग रिएक्शंस होती है वो किसकी वजह से नहीं होती। देखिए हाइपर सेंसिटिविटी, हाइपर सेंसिटिविटी से हो जाएंगी, ड्रग चेंज, ओवरडोज या एलर्जी। देखिए एडवर्स ड्रग रिएक्शंस किसकी वजह से नहीं होती, आपने ये बताना है, ध्यान से क्वेश्चन को हमेशा ध्यान से पढ़ना है। तो देखिए कोई भी ड्रग जो है इसमें चेंज, ड्रग चेंज की वजह से नहीं होगी, बाकी हाइपर सेंसिटिविटी से हो सकती है, ओवरडोज से हो सकती है, एलर्जी से हो सकती है। ओके, नेक्स्ट है disease that is completely eradicated from India through systematized immunization program is, तो कंप्लीटली इरेडिकेटेड है ये डिजीज कौन सी है, डिप्थीरिया दिया है, ये है small pox, whooping cough, leprosy, तो ये है कौन सी, स्मॉल पॉक्स है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। Okay, next respiratory distress syndrome in premature infant is caused by the absence of, देखिए जो प्रीमैच्योर इन्फेंट्स जो होते हैं, प्रीमैच्योर इन्फेंट्स है ये, तो इनमें रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम देखने को मिलता है। तो ये होता है एक सर्फेक्टेंट की डेफिशिएंसी की वजह से होता है, मतलब कि देखिए ये, ये क्या है, प्रीमैच्योर इन्फेंट है ना, तो प्रीमैच्योर है तो इनका लंग्स, देखिए ये एक टाइप का क्या लंग डिसऑर्डर होता है, तो इनका लंग्स जो है अच्छे से डेवलप नहीं हुआ होता, तो उसमें ना डेफिशिएंसी होती है एक सर्फेक्टेंट की, ठीक है, उसकी वजह से होती है ये, आ, मतलब कि ब्रीद नहीं कर पाते, तो इस रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम इसको बोल देते हैं। तो इसमें कौन सा जो है सर्फेक्टेंट है, तो ये आपका लेसिथिन इन्वॉल्व होता है। ओके, ऑप्शन बी हो जाएगा, लेसिथिन की एब्सेंस की वजह से होएगी। ओके, देखिए इसमें लिखा हुआ है इन्फेंटाइल रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम भी इसे बोल देंगे, इसको respiratory distress syndrome of newborn भी बोल देते हैं। Okay, increasingly surfactant deficiency disorders and previously इसको हाइलाइन मेम्ब्रेन डिसऑर्डर भी, डिजीज भी बोला गया है। तो इसमें क्या होता है, premature infants caused by developmental insufficiency of pulmonary surfactant production and structure and क्या structural immaturity in the lungs, ठीक है, लंग्स में इमेच्योरिटी होती है, उसकी वजह से क्या होता है, इनमें जो पल्मोनरी सर्फेक्टेंट की इनसफिशियंसी होती है, तो उससे आपका ये रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम देखने को मिलता है। ओके, Next, which of the following is superficial vein of the cardiovascular system की सुपरफिशियल मतलब सरफेस के पास में जो सुपरफिशियल वेन होती है ना वो कौन सी है वो बतानी है। देखिए बेसिलिक वेन, एक्सिलरी है, सबक्लेवियन है, पाल्मर है। तो देखिए ये होती है आपकी जो है बेसिलिक वेन होती है। ओके, आपका आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए सुपरफिशियल वेन जो वेन कौन सी वेन्स होती है that are close to the surface of the body. Okay, body के सरफेस के पास में जो क्लोज में होती है, as oppose to deep vein. Deep vein को अपोजिट होगी क्योंकि डीप वेन जो होती है सरफेस से दूर होंगी और ये सरफेस के पास है। ओके, तो इसके एग्जाम्पल्स में एक आपका बेसिलिक वेन जो आपको ऑप्शन में दिया हुआ है, वैसे और भी है, तो ये ऑप्शन में आपको बेसिलिक वेन दिया हुआ है। ये क्या होती है, यूजुअली लार्जेस्ट वेन होती है आर्म्स में। Okay, often use for dialysis assess के लिए इसको यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा art of planning, planning, organising, staffing, motivating and controlling is called. तो ये सब कहाँ पर पढ़ते हैं? Planning, organising, staffing, motivating, controlling किस में आता है ये सब? मार्केटिंग में आएगा, एडवर्टाइजिंग स्किल्स में आएगा, मैन्युफैक्चरिंग में या मैनेजमेंट में, किस में पढ़ते हैं? देखिए art of planning, organising, staffing, motivating, controlling is called management. Okay, तो ये सब आप मैनेजमेंट में पढ़ते हो, ऑप्शन डी आपका मैनेजमेंट राइट हो जाएगा। ओके ओके, तो इसके 75 क्वेश्चंस हो गए, अभी रिमेनिंग 25 क्वेश्चंस है वो नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। ओके, तो अभी एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है, तो ये देख लीजिए आपका 2019 का पेपर किस टाइप से हुआ है। तो देखिए सारे के सारे सब्जेक्ट से ही क्वेश्चन उठे हुए हैं। देखिए हम ऐसा नहीं कह सकते कि एक, कोई एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट, कोई एक दो तीन सब्जेक्ट पढ़ लीजिए, इक्वली सारे के सारे DSBM से भी पूछा गया है, हॉस्पिटल क्लिनिकल फार्मेसी से भी पूछा गया है, हेल्थ एजुकेशन कम्युनिटी फार्मेसी से भी पूछा गया है, जूरिस्प्रूडेंस से भी पूछा गया है, बाकी कोलोजी, कोग्नोसी, सूटिक्स ये तो सारे हमारे हैं ही। ठीक है, तो सारे के सारे सब्जेक्ट से क्वेश्चन उठे हुए हैं, तो सारे के सारे सब्जेक्ट ही हमें पढ़ने हैं, कोई भी सब्जेक्ट हमें छोड़ना नहीं है। ओके, तो अभी जो है इसका जो आपने आंसर देना क्वेश्चन आपका है, देखिए एग्जाम्पल ऑफ सल्फोनाइल यूरिया, तो इनमें से कौन सा जो है सल्फोनाइल यूरिया है ये बताना है। मेटफॉर्मिन दिया है, टोलब्यूटामाइड दिया, रोसिग्लिटाजोन, रैपाग्लिनाइड। इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.